तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने रेट इक्वेशन पढ़ा था और उसके बाद अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है रेट लॉ। रेट लॉ क्या होता है इसके बारे में हम पहले थोड़ा इलेवेंथ क्लास में इक्विलिब्रियम में पढ़ चुके हैं। इक्विलिब्रियम में भी हमारे पास यही लॉ आता है, लेकिन यहाँ पर ये थोड़ा सा डिफरेंट है। देखिए क्या है rate law. According to rate law, rate of reaction is directly proportional to initial concentration of reactants. ठीक है, मतलब अगर कोई भी केमिकल रिएक्शन है तो उसकी रेट इनिशियल कंसंट्रेशन, रिएक्टेंट की इनिशियल कंसंट्रेशन के ऊपर डायरेक्टली डिपेंड करती है। जितना ज्यादा हम रिएक्टेंट लेंगे स्टार्टिंग में, उतना ही ज्यादा रिएक्शन की रेट होगी। जितना कम रिएक्टेंट लेंगे, कम कंसंट्रेशन का, उतनी ही कम रिएक्शन की रेट होगी। ठीक है, ये हमारे पास रेट लॉ बोलता है। जैसे हमारे पास कोई भी एक केमिकल रिएक्शन है, A plus B gives to P, P for product, A और बी यहाँ पर रिएक्टेंट है और इन्हें हमने, हमें, हमने किस रेशो में लिया है, ए एंड बी में। इनके जो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट है वो क्या है हमारे पास, ए एंड बी। तो पी से तो हमें कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि रेट लॉ में लिखा हुआ है कि इनिशियल कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, तो प्रोडक्ट में कुछ भी बने हमें कोई मतलब नहीं है, तो हम यहाँ देखेंगे भी नहीं, हमें सिर्फ फोकस करना है ए एंड बी पर। तो R directly proportional to initial concentration of reactant, मतलब ए की रिएक्टेंट पर, आ, सॉरी, ए की कंसंट्रेशन पर और बी की कंसंट्रेशन पर ये डायरेक्टली डिपेंड करता है। तो R directly proportional to A raise to X and B raise to Y. अब यहाँ पर एक्स और वाई क्या है ये हमें यहाँ पर ध्यान रखना है। हमने जो इक्विलिब्रियम में पढ़ा था, उस इक्विलिब्रियम में जो रेट लॉ हमने पढ़ा था, उस रेट लॉ में एक्स और वाई दोनों ए और बी के इक्वल होते थे। मतलब यहाँ जो कोफिशिएंट लिया जाता था वही कोफिशिएंट हम यहाँ पर लेते थे। तो हम मान सकते हैं कि x इक्वल टू ए और y इक्वल टू बी वहां पर होता था, वो सिर्फ एक केस था। ठीक है, लेकिन अगर कंप्लीट रिएक्शन के बारे में स्टडी की जाए तो यहाँ पर x a के इक्वल हो भी सकता है और a के इक्वल नहीं भी हो सकता, हम कुछ नहीं बोल सकते इसके बारे में, ये ध्यान रखना है। मतलब x एंड y may और may not be equal to A and B, इस चीज का हमें यहाँ पर खास ध्यान रखना है। ठीक है, अब इक्वल होगा या नहीं होगा ये हमें कैसे पता लगेगा? ये हम विदाउट एक्सपेरिमेंट पता नहीं कर सकते हैं, हम थ्योरेटिकली नहीं बता सकते कि यहाँ का जो डिजिट है वो कंसंट्रेशन की पावर में यहाँ पर आएगा या नहीं आएगा। आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता। ये सब हमें कहाँ से पता लगता है? ये सब हमें एक्सपेरिमेंट से पता लगता है। ठीक है, अब जब क्वेश्चन पूछा जाएगा तो दिमाग में क्वेश्चन ये आता है कि जब पेपर में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो हमें कैसे पता लगे कि हम यहाँ पर एक्स और ए को इक्वल ले या ना ले। तो ध्यान रखना है कि अगर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ हिंट दिया गया है एक्स और वाई के बारे में तो हमें उस हिंट के अकॉर्डिंग ही चलना है। हम उसे ए और बी के इक्वल नहीं लेंगे। हिंट किस तरीके से, जैसे अभी मैं नेक्स्ट क्वेश्चन कराऊँगा उसी में इजीली क्लियर हो जाएगा कि वो किस टाइप के हिंट की बात कर रहे हैं। ठीक है, अगर क्वेश्चन में कुछ हिंट दिया गया है तो हमें एक्स और वाई की वैल्यू वही लेनी है जो क्वेश्चन में दी गई है। लेकिन अगर एक्स और वाई की वैल्यू के बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं है, बिल्कुल जीरो इंफॉर्मेशन, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर जो कोफिशिएंट दिए गए हैं डायरेक्ट वही ले लेंगे। मतलब एक्स को ए के इक्वल और वाई को बी के इक्वल हम मान लेंगे। ठीक है, तो सिंपल से दिमाग में ये रखना है कि अगर क्वेश्चन में हमें एक्स और वाई के बारे में इंफॉर्मेशन गिवन है तो हम उस इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग चलेंगे, और अगर इंफॉर्मेशन गिवन नहीं है तो हम डायरेक्टली ए एंड बी की वैल्यू यहाँ पर पुट कर देंगे। यहाँ पर ए एंड बी को बोला जाता है मॉलिक्यूलरिटी। मॉलिक्यूलरिटी मतलब ए एंड बी के मोल आपस में किस रेशो के अंदर रिएक्शन कर रहे हैं, और एक्स और वाई है कि कितना पार्ट रिएक्शन की रेट को इफेक्ट करने में पार्टिसिपेट करता है। ध्यान रखना, कितना पार्ट रिएक्शन की रेट को इफेक्ट करने में पार्टिसिपेट करता है, वो क्या होता है हमारे पास, वो एक्स और वाई होता है। ठीक है, ये हमारे पास एक्स और वाई और एक बी के बारे में। अब देखो आगे चलते हैं। R directly proportional to A raise to X and B raise to Y. Proportion का साइन हटाया तो R is equal to K constant आएगा, A raise to X and B raise to Y. बस हमारे पास यही टर्म है जो यहाँ से इंपॉर्टेंट और चैप्टर को आगे बढ़ाने वाली है। पहली टर्म है के। ये के क्या है हमारे पास, ये रेट लॉ का कांस्टेंट है, इसीलिए इसे बोला जा रहा है रेट कांस्टेंट। ठीक है, और एक्स और वाई मतलब रिएक्टेंट के ऊपर जो पावर आ रही है उन सब पावर को अगर हम ऐड कर दें एक्स प्लस वाई, तो इसे डिनोट किया जाता है स्मॉल एन से और इसे हम बोलते हैं ऑर्डर। ठीक है, तो अब जो हमारा आगे का चैप्टर कंटिन्यू होने वाला है वो इस ऑर्डर और रेट कांस्टेंट पर ही पूरा बेस्ड होने वाला है। ठीक है, इसी में इसी को हम कंटिन्यू करेंगे। ऑर्डर की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, देखो डिफरेंस क्या है मॉलिक्यूलरिटी और ऑर्डर में। जैसे मैंने बताया कि ऑर्डर क्या होता है, रेट लॉ में जो कंसेंट्रेशन की पावर आती है इसके एडिशन को हम ऑर्डर बोलते हैं। ये ऑर्डर जीरो भी हो सकता है, फ्रैक्शन में भी हो सकता है, पॉजिटिव भी जा सकता है। ठीक है, लेकिन अगर हम मॉलिक्यूलरिटी की बात करें तो मॉलिक्यूलरिटी कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होगी। मतलब यहाँ पर ये जो डिजिट है ना, ये कभी भी फ्रैक्शन में नहीं होंगे, ये हमेशा कंप्लीट इंटीजर की फॉर्म में ही हमें यहाँ पर मिलेंगे। ये इनके बीच में मेन डिफरेंस है। ठीक है, तो ये रेट लॉ आया होगा समझ में। अब हम इसे आगे चलते हैं रेट लॉ में। तो देखो जिसके बारे में जैसे मैं बात कर रहा था कि प्रैक्टिकल और थियोरेटिकल अगर इंफॉर्मेशन गिवन है या नहीं है तो हम क्या लिखेंगे। देखो पहली रिएक्शन है two H I gives to H two plus I two. अगर मैं थियोरेटिकली लिखना चाहूँ, थियोरेटिकली रेट लॉ, तो इसका रेट लॉ क्या लिखा जाएगा? इसका रेट लॉ लिखा जाएगा R equal to K H I की पावर टू। अगर हमें कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं गिवन तो हम यहाँ पर ये जो टू लिखा हुआ है इसी को हम क्या मान लेंगे, इसकी कंसंट्रेशन की पावर में लिख देंगे। मतलब यहाँ का जो ऑर्डर होगा वो मॉलिक्यूलरिटी के इक्वल होगा। ये थियोरिटिकली है, लेकिन जब इसे प्रैक्टिकल परफॉर्म किया जाता है और प्रैक्टिकली ये पता चलता है कि एक्चुअल में यहाँ पर जो थियोरिटिकल है और प्रैक्टिकल है वो दोनों बराबर है। कहने का मतलब जैसे मैंने बोला था मे और may not be equal to molecularity and order दोनों इक्वल हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते, तो यहाँ पर इक्वल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट इक्वेशन में चलते हैं। यहाँ पर अगर थियोरेटिकल लिखा जाए तो R is equal to K H two O two की पावर टू, मतलब यहाँ का जो ऑर्डर है वो ऑर्डर कितना है, इसे ऑर्डर बोलते हैं हम लोग, तो यहाँ का ऑर्डर है टू। ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है थियोरेटिकली, लेकिन एक्सपेरिमेंटली यहाँ का जो रेट लॉ है वो एक्चुअल में ये आता है एच टू ओ टू की पावर वन। ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है, ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है ही नहीं। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन मतलब पावर वन आएगी, और ये कैसे पता चला, ये हमें एक्सपेरिमेंट से ही पता चला, हम थियोरेटिकली पता नहीं कर सकते, हमारे पास कोई फॉर्मूला नहीं है जिसे हम देख देख के बता दें कि ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। और ऐसा ऑर्डर में डिफरेंस क्यों आता है वो हम न्यूमेरिकल करेंगे, हमें इजीली पता लग जाएगा कि डिफरेंस क्यों आ रहा है। आगे रिएक्शन में चलते हैं। यहाँ का थ्योरेटिकल ऑर्डर क्या होना चाहिए, रेट लॉ क्या होना चाहिए, R is equal to K H two की पावर वन और सी एल टू की पावर वन। अगर हमें कुछ नहीं दिया तो हम यही लिखेंगे। तो यहाँ पर one plus one total order क्या हुआ, यहाँ पर टोटल ऑर्डर हुआ टू। लेकिन अगर हम एक्सपेरिमेंटली बात करें तो एक्सपेरिमेंट में जब ये परफॉर्म होता है तो R is equal to K H two की पावर जीरो और सी एल टू की पावर जीरो, मतलब ये एच टू और सी एल टू की कंसंट्रेशन पर डिपेंड ही नहीं करता है, ये एक जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। आया समझ में? थ्योरेटिकली हम देख के बता सकते हैं कि सेकंड ऑर्डर रिएक्शन हो सकती है, लेकिन प्रैक्टिकली जब परफॉर्म किया जाता है तो ये जीरो ऑर्डर रिएक्शन होती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ऑर्गेनिक CHEMISTRY में हाइड्रोकार्बन में पढ़ा होगा तो भी पढ़ा होगा तुम लोगों ने कि H two plus C L two, इसके ऊपर जैसे ही सनलाइट आती है तो सनलाइट आने से क्या होता है, क्लोरीन हाइड्रोजन को रिप्लेस करने लग जाता है हाइड्रोकार्बन में, ठीक है, एच सी एल फॉर्म करता है और वहां पर हमारे पास कोई एक हेलो एल्केन फॉर्म कर देता है। और ये रिएक्शन डिपेंड करती है कि हमारे पास जो सनलाइट आ रही है उसकी इंटेंसिटी कितनी है। अगर ज्यादा इंटेंसिटी की आ रही है तो रिएक्शन जल्दी होगी और कम इंटेंसिटी की आ रही है तो रिएक्शन धीरे होगी। मतलब वो सनलाइट की इंटेंसिटी पर डिपेंड करती है, ना कि रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पर। और अगर रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पर डिपेंड ही नहीं करती है तो इसका मतलब उसका रेट तो कांस्टेंट होने वाला है, और रेट कांस्टेंट मतलब ये कौन सी ऑर्डर हो जाएगी हमारे पास, ये हमारे पास जीरो ऑर्डर रिएक्शन हो जाएगी, ठीक है। तो देखो कहने का मतलब यह है इस रिएक्शन में मॉलिक्यूलरिटी ऑर्डर दोनों बराबर थे, इस रिएक्शन में हमारे पास थ्योरेटिकल वैल्यू ज़्यादा थी, प्रैक्टिकल वैल्यू कम थी। यहाँ पर थ्योरेटिकल वैल्यू ज़्यादा है, प्रैक्टिकल वैल्यू कम है, तो कुछ भी हमारे पास वैल्यूज आ सकती हैं, हम देख के ऑर्डर नहीं बता सकते। अब अगर देख के हम ऑर्डर नहीं बता सकते तो क्वेश्चन तो हमारे पास ऑर्डर के ही आने वाले हैं, ठीक है। तो अब ये ऑर्डर किस किस तरीके से क्वेश्चन में हिंट दे के पूछा जाएगा, जो मैं बात कर रहा था, वो हमें अब इस न्यूमेरिकल से देखो पता चल, जब हम न्यूमेरिकल करेंगे उससे हमें पता लग सकता है। न्यूमेरिकल से पहले हम एक बार ये रेट कांस्टेंट आया तो इसकी एक बार यूनिट के बारे में और स्टडी कर लेते हैं कि रेट कांस्टेंट की यूनिट क्या होती है। अब वो हिंट क्या है वो भी यहाँ पर पता लगेगा। देखो जैसे हमारे पास रेट लॉ क्या है, rate law R is equal to K reactant की कंसेंट्रेशन, मतलब जैसे कोई भी हमारे पास केमिकल रिएक्शन है, ए से मैंने मान लिया पी, ठीक है। अब इनफैक्ट यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, ए बी सी कुछ भी कोफिशिएंट लग सकता है। तो R is equal to K A raise to, यहाँ पर तो एन ही आने वाला है क्योंकि ए और एन बराबर हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, तो एन क्या है यहाँ पर order. K is equal to R divided by A raise to N is equal to R की यूनिट क्या होती है, कंसेंट्रेशन अपॉन टाइम, आर मतलब यहाँ पर रेट है, कंसेंट्रेशन अपॉन टाइम, और ये क्या है हमारे पास ए मतलब रिएक्टेंट की कंसेंट्रेशन, तो कंसेंट्रेशन की पावर एन। तो टोटल आया हमारे, तो हमारे पास आएगा ये concentration raise to one minus N time inverse. Concentration क्या होता है, mole per litre raise to one minus N second inverse, ठीक है। और यहाँ पर एन का मतलब क्या है, यहाँ पर एन का मतलब ऑर्डर जो हम पहले डिफाइन कर चुके हैं, ठीक है। तो हमारे पास के की यूनिट आई, इसका मतलब के की यूनिट कांस्टेंट नहीं है, के यहाँ पर कांस्टेंट है लेकिन उसकी यूनिट चेंज होती रहेगी। किसके ऊपर डिपेंड करेगा ये, ये ऑर्डर के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर ऑर्डर चेंज हुआ तो के की यूनिट भी चेंज हो जाएगी। तो अगर हम बात करें फर्स्ट ऑर्डर, फर्स्ट ऑर्डर के लिए अगर हम बात करें तो के की यूनिट क्या होगी, देखो एन की जगह रख दो one, mole per litre one minus one, per litre one minus one, और यहाँ पर आ जाएगा सेकंड इनवर्स। तो वन माइनस वन हुआ जीरो, तो हमारे पास जो यूनिट बचा वो यूनिट बचा directly second inverse first order के लिए। सेकंड ऑर्डर के लिए बात करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है जो मैं यहाँ पर अभी पढ़ा रहा हूं। सेकंड ऑर्डर, एन की जगह रख दो टू, तो आएगा हमारे पास mole per litre one minus two और ये सेकंड इनवर्स। तो यहाँ पर के की यूनिट क्या हुई, देखो वन माइनस टू क्या हो जाएगा, माइनस वन, और ये रिवर्स हो जाएगा, मतलब mole inverse litre second inverse. ये हमारे पास सेकंड ऑर्डर के लिए के का यूनिट हुआ, सेकंड ऑर्डर के लिए। और अगर हम बात करें जीरो ऑर्डर के लिए, देखो ऑर्डर तो जैसे मैंने बताया कोई भी हो सकता है, लेकिन हमारे जो सिलेबस में है वो सिलेबस में जीरो ऑर्डर, फर्स्ट ऑर्डर और सेकंड ऑर्डर ही है। मैक्सिमम क्वेश्चन इन्हीं में से पूछे जाने वाले हैं, तो हम इन्हीं के बारे में बात करेंगे। जीरो ऑर्डर के लिए एन की वैल्यू रख दो यहाँ पर जीरो, तो के इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, mole per litre one minus zero second inverse. K is equal to mole per litre second inverse. ये हमारे पास देखो यूनिट हुआ, मतलब तीनों ऑर्डर के लिए हमारे पास यूनिट अलग अलग है। अब जब क्वेश्चन गिवन होगा तो क्वेश्चन में हमें k की वैल्यू तो गिवन होगी, क्योंकि k तो कांस्टेंट है, रेट कांस्टेंट, उसकी वैल्यू हमें क्वेश्चन के अंदर गिवन होगी। और जब उसकी वैल्यू भी गिवन होगी तो उसमें साथ में यूनिट भी वो हंड्रेड परसेंट हमें लिख के देगा, ठीक है। और उसके पीछे क्या यूनिट लगी हुई है उससे हम पता कर सकते हैं कि उसका ऑर्डर कौन सा है, ठीक है। इस हिंट की मैं बात कर रहा था, ठीक है। मतलब जैसे देखो रिएक्शन हमें दिया, उसने कुछ भी हमें रिएक्शन दिया, जैसे two H two O two gives to two H two O plus O two, तो हम यहाँ की मॉलिक्यूलरिटी देख के पता नहीं लगाएँगे कि एच टू ओ टू के पीछे टू लगा हुआ है तो ऑर्डर उसका टू हुआ, नहीं, हम उस क्वेश्चन में जो के की यूनिट दी गई है उस यूनिट को देखकर पता लगाएँगे कि उसका ऑर्डर कौन सा है। अगर के के पीछे यूनिट गिवन है हमारे पास सेकंड इनवर्स, तो वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। अगर के के पीछे यूनिट गिवन है mole inverse litre second inverse, तो वो सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है। और अगर के की यूनिट है mole per litre second inverse, तो वो जीरो ऑर्डर हमारे पास रिएक्शन होगा। तो यहाँ से के की यूनिट से हम ऑर्डर इजीली पता लगा सकते हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं देखो क्वेश्चंस की तरफ, कितने टिपिकल क्वेश्चन इससे और ज्यादा बन सकते हैं। देखिए तो क्वेश्चन हमारे सामने है, अच्छे से कर रहा है हमें क्वेश्चन कि किसके ऊपर, इसी कंसेप्ट के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन हमारे पास एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाते रहेंगे। A plus two B gives to C. If concentration of A increase by two times then rate is increased by two point eight two times. If concentration of B increased by three times then rate is increased by three times. The order of reaction will be, और पांच ऑप्शन हमको यहाँ पर गिवन है, three seven by two, seven by four, five by four, five by two. क्या इसका आंसर आएगा? देखो सबसे पहले मैं एक छोटी सी बात क्लियर कर देता हूं। अगर हमें क्वेश्चन दिया गया होता A plus two B gives to C, then what is the order of reaction will be. Directly reaction दिया हमें और पूछ लिया कि इसका ऑर्डर क्या है, तो ऑर्डर कैसे निकालेंगे हम लोग? R is equal to K A की power one and B raise to two, तो ऑर्डर क्या हो जाएगा हमारे पास, one plus two equal to three, directly order three answer आ जाएगा। लेकिन थ्री देखो ऑप्शन में भी गिवन है थ्री, लेकिन ये बीच में क्या लिखा हुआ है इसने, ये इतना लंबा चौड़ा क्या लिखा हुआ है, यही हिंट है। हिंट का कहने का मतलब कि हम डायरेक्टली यहाँ पर इसको वन और इसको टू नहीं मान सकते, ठीक है। अगर इसने बीच में कुछ भी लिख के नहीं दिया होता डायरेक्टली बोला होता कि a plus two B gives to C, इसका ऑर्डर बताओ, तो हम कॉन्फिडेंटली बोल देते इसका ऑर्डर थ्री है, one plus two equal to three. लेकिन इसने बोला है बीच में कि हमें डायरेक्टली इन्हें फॉलो नहीं करना है, यहाँ पर x इक्वल टू ए और y इक्वल टू बी नहीं है यहाँ पर, और x और y की वैल्यू क्या है वो मुझे बीच में ये जो डिटेल दी गई है ना, इस डिटेल से हमें निकालनी पड़ेगी। कैसे निकालेंगे, निकालते हैं, चलो बहुत आसान है, जो जो लिखा गया है बस उसको फॉलो करते जाओ, आंसर हमारे पास सीधा आएगा। कैसे, देखो, if concentration of A increase by two times then the rate is increased by two point eight two times. ठीक है, सबसे पहले हम रेट लॉ लिख लेते हैं। रेट लॉ बनेगा क्या इसका, R is equal to K, अब A हमें पता नहीं है कितना आएगा, तो A raise to X, B raise to Y, ये भी हमें पता नहीं है। और यहाँ पर जो ऑर्डर है, जो क्वेश्चन में पूछा गया है वो क्या है, वो x प्लस वाई, जो भी x और y की वैल्यू आएगी वो हम यहाँ पर ऐड कर देंगे, ऑर्डर आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारे पास इसे लिख देते हैं इक्वेशन नंबर वन। ठीक है, अब देखो आगे चलो, अगर मैं A की कंसंट्रेशन को टू टाइम्स कर देता हूं तो रेट 2.82 टाइम्स इंक्रीज हो जाती है, कर देते हैं। रेट कितना इंक्रीज हो रहा है, 2.82, R equal to K, A को कर दो टू टाइम्स, तो जो पहले A था वो अब टू ए हुआ, B रेस टू वाई, ये सेकेंड इक्वेशन आया। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। If concentration of B increased by three times then rate is increased by three times, जो लिखा हुआ है वो कर देते हैं फिर से। रेट हो रहा है थ्री टाइम्स, कब हो रहा है, जब A में तो कोई चेंज नहीं किया, बोला ही नहीं है। B हमने थ्री टाइम्स कर दिया, B हमने थ्री टाइम्स कर दिया, तो इक्वेशन नंबर थ्री, तीन इक्वेशन हमारे पास आ चुकी है। इन तीन इक्वेशन को सॉल्व करना है, x और y की वैल्यू हमारे पास सामने होगी। कैसे सॉल्व करते हैं, चलो कर लेते हैं। बाय इक्वेशन टू को अगर मैं डिवाइड, हाँ इक्वेशन टू को अगर मैं डिवाइड कर दूं वन से, तो देखो क्या होगा। टू को डिवाइड कर रहा हूं वन से, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा two point eight two is equal to B raise to Y से B raise to Y cancel हो जाएगा, के से के कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या मेरे पास, मेरे पास बचेगा two A raise to X, A raise to X. ठीक है, बाकी सब कैंसिल हो चुका है। लिख के देख लेना तुम लोग, मैं यहाँ पर पूरा डिटेल में एक एक चीज नहीं लिख रहा हूँ। सॉल्व करो, 2.82, a raise to S से एक ए रेस टू एक्स कट जाएगा और बचेगा क्या, two raise to X, two raise to X is equal to two point eight two. तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, थोड़ा सा टिपिकल लग रहा है, थोड़ा सा अगर हम ध्यान दें तो ये आ जाएगा two into one point four one equal to two raise to X, और वन पॉइंट फोर वन क्या होता है, under root two is equal to two raise to X. ठीक है, टू अंडर रूट टू को हम लिख सकते हैं two raise to three by two is equal to two raise to x. तो x की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, x की वैल्यू आ गई थ्री बाय टू, एक वैल्यू हमारे पास आ चुकी है, ठीक है। X equal to three by two आया। अब क्या करना है, बाय इक्वेशन थ्री बाय वन, देख लो थ्री बाय वन, ये वन है और ये थ्री है, डिवाइड करो, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, बचेगा थ्री, के से के कैंसिल हो जाएगा, ए रेस टू एक्स से a raise to x cancel हो जाएगा और बचेगा हमारे पास three b raise to y divided by b raise to y, b raise to y से b raise to y cancel हुआ, three is equal to three raise to y, मतलब वाई की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास वन। तो एक्स और वाई दोनों आ गए, दोनों को ऐड कर देते हैं, तो order is equal to x plus y is equal to one plus three by two five by two, ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। देखो जो हमें देखने में थ्री लग रहा था, आंसर क्या आया हमारे पास फाइव बाय टू है ऑप्शन में, ये रहा ऑप्शन, ये आंसर हमारे पास फाइव बाय टू आ जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन में इस तरीके से जो डिटेल्स दी गई होती है वो डिटेल्स हमें यूज करनी होती है ऑर्डर निकालने के लिए, और अगर डिटेल्स नहीं दी होती तो हम डायरेक्टली इक्वेशन से इसका ऑर्डर बोल देते हैं। इसी के बारे में मैं बात कर रहा था, ठीक है। आया होगा अच्छे से समझ में। अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हें पॉज करके पहले खुद ट्राई करके देखना है, नहीं होता तो फिर सॉल्यूशन देखना है, ठीक है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, in a chemical reaction two A plus three B plus C gives to P. अब डिटेलिंग क्या दी गई है, if concentration of A increased by 2 times, rate is increased by 8 times. If concentration of B is increased by 3 times, rate become 1 by 3 of initial rate. If concentration of C increased by 3 times, then rate increased by 3 times. Find order of reaction. तो जो जो क्वेश्चन के अंदर बोला गया उसे फॉलो करते चलो, आंसर हमारे पास आ जाएगा। सबसे पहले हमें लिखना है rate. Rate is equal to, rate law में R is equal to K A raise to X, क्योंकि हमें पता नहीं है कि ए का ऑर्डर क्या होगा, बी रेस टू वाई और सी रेस टू जेड, इनकी पावर क्या है वो हमें फाइंड करना है। कैसे करेंगे देखो, सबसे पहले जो पहली डिटेलिंग है उसकी बात करते हैं। If concentration of A increased by 2 times, A की कंसंट्रेशन को 2 टाइम्स इंक्रीज कर दो, 2 raise to x, two A raise to x, ठीक है। तो रेट कितना इंक्रीज हो रहा है, 8 टाइम्स, ये 8 times, B raise to Y and C raise to Z, ठीक है। ये इक्वेशन 1, इक्वेशन 2, इक्वेशन 3 कहां से बनेगी, बी से। If concentration of B is increase by 3 time, तो बी को हम कर देते हैं 3 टाइम्स इंक्रीज। अब ए को हमें वापस ए ही लिखना पड़ेगा, टू ए मत लिख देना, ठीक है। तो बी को हम कर रहे हैं यहाँ पर 3 टाइम्स इंक्रीज कर रहे हैं, C raise to Z. तो रेट कितना हो रहा है? वन बाय थ्री हो रहा है, वन बाय थ्री, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें, if concentration of C increased by three times, C को भी थ्री टाइम्स इंक्रीज कर देते हैं, जैसा बोला गया वैसा करना पड़ेगा। ये हमने कर दिया थ्री टाइम्स इंक्रीज, ठीक है। तो रेट पर क्या इफेक्ट हुआ? रेट भी थ्री टाइम्स इंक्रीज हो गया, तो थ्री आर. तो इक्वेशन नंबर फोर। अब हमारे पास ये चार इक्वेशन आ चुकी है, इन चार इक्वेशन को सॉल्व करना है, ठीक है। पहले मैं लॉन्ग मेथड से बता रहा हूँ, उसके बाद मैं बिल्कुल शॉर्ट मेथड से बताऊंगा जिसमें हमें पेन भी चलाने की जरूरत नहीं होगी और आंसर हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। सबसे पहले हम करेंगे बाय टू बाय वन। जब टू बाय वन करेंगे तो देखो क्या क्या कटने वाला है। आर से आर कट जाएगा, के कट जाएगा, ए रेस टू एक्स से ए रेस टू एक्स कट जाएगा, बी रेस टू वाई से बी रेस टू वाई कटेगा, सी रेस टू जेड से सी रेस टू जेड कट जाएगा और बचेगा हमारे पास, खुद लिख के देखना, कट करके देखना, बचेगा eight equal to two raise to x हमारे पास फाइनल बचेगा। मतलब हम लिख सकते हैं एट को two raise to three is equal to two raise to x, तो एक्स की वैल्यू आ गई हमारे पास डायरेक्टली थ्री, ठीक है। सेकंड देखते हैं बाय थ्री बाय वन। अब जब इसको हम लिखेंगे तो आर से आर कट जाएगा, one by three is equal to three raise to y बचेगा। तो यहाँ पर वाई की वैल्यू क्या होनी चाहिए? माइनस वन, ठीक है। जब माइनस वन होगी तभी तो थ्री का इन्वर्स होगा, तो यहाँ पर वाई की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस वन, ठीक है। अब हम देखते हैं four by one. Four by one में देखो क्या बचेगा हमारे पास, three equal to three raise to z. तो जेड की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, वन आ जाएगी, ठीक है, वन आ गई। ऑर्डर क्या हो जाएगा, ऐड कर देना है तीनों को। Order is equal to x plus y plus z, three minus one plus one is equal to third order हमारे पास ये रिएक्शन है। इस रिएक्शन का ऑर्डर क्या होगा, थर्ड ऑर्डर। तो इस तरीके से इक्वेशन सॉल्व करके इसे किया जा सकता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर अगर ये नीट और जेईई में ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं तो ये तो बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग है। नीट में हमें एक क्वेश्चन को करने के लिए लगभग एक मिनट मिलता है और जेईई में लगभग एक क्वेश्चन को करने के लिए दो से सवा दो मिनट का टाइम मिलता है। तो क्या उसमें हम इतना लंबा कुछ कर पाएंगे? तो देखो इस क्वेश्चन में क्या करना होता है, जब हम ये क्वेश्चन करते करते प्रैक्टिस हो जाती है तो उस प्रैक्टिस के बाद हम इस क्वेश्चन को डायरेक्टली ऐसे कर सकते हैं, पढ़ के कर सकते हैं। कैसे पढ़ के करेंगे? Concentration of A increase by two time, rate is increase by eight time. तो दिमाग में आ जाना चाहिए, ये चीज तो हमारे दिमाग में रहती है, ठीक है। तो चलो ये लिख के अगर एक बार मैं इक्वेशन लिख भी लेता हूँ, बाद में जब प्रैक्टिस हो जाएगी तो इक्वेशन भी लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम डायरेक्टली कर सकते हैं। देखो जैसे इक्वेशन लिखा तो हमारे दिमाग में आ जाना चाहिए कि जब मैं ए को डबल कर रहा हूँ, अगर मैं ए को डबल करता हूँ, ठीक है, और ये एट टाइम्स हो रहा है, तो क्या इफेक्ट होना चाहिए? मतलब ये टू के ऊपर कितनी पावर आनी चाहिए? टू के ऊपर पावर आनी चाहिए थ्री, तभी ये एट हो सकता है, क्योंकि टू रेस टू थ्री ही एट होता है। तो इसका मतलब ए के रेस्पेक्ट में जो ऑर्डर है वो थ्री आना चाहिए, ठीक है, ये डायरेक्ट आ जाना चाहिए हमारे दिमाग में क्वेश्चन पढ़ते ही। अब देखो अगला, अगर मैं बी को थ्री टाइम्स करता हूं तो रेट वन बाय थ्री हो रहा है, मतलब अगर मैं बी को थ्री टाइम्स कर रहा हूं तो रेट क्या हो रहा है? वन बाय थ्री। इसका मतलब वाई क्या होना चाहिए? वाई हमारे पास माइनस वन होना चाहिए, क्योंकि थ्री का इनवर्स क्या होता है? वन बाय थ्री, और वो ये बोल रहा है, तो बी के रेस्पेक्ट में पावर क्या है? बी के रेस्पेक्ट में पावर है माइनस वन, ठीक है। और अगला पढ़ोगे कि अगर सी को हम थ्री टाइम्स कर रहे हैं तो रेट भी थ्री टाइम्स हो रहा है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि सी के तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आर। भाई अगर मैं सी को थ्री टाइम्स कर रहा हूं तो रेट भी थ्री टाइम्स हुआ, इसका मतलब R directly proportional to C. C के ऊपर कोई पावर नहीं आनी चाहिए, इसका मतलब यहाँ पर सी के ऊपर पावर वन आया समझ में। तो हम इस तरीके से क्वेश्चन को पढ़ के डायरेक्टली यहाँ पर कर सकते हैं। तो रेट लॉ क्या हो जाएगा? R is equal to K, A raise to three, B raise to minus one और सी रेस टू वन, ये हमारे पास रेट लॉ आ जाएगा, ठीक है। बस ऐड करो, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा थ्री, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को करने में आधे मिनट से भी कम का टाइम लगता है, मतलब जितना टाइम क्वेश्चन को पढ़ने में लगेगा उसके बाद पेन मत चलाओ, डायरेक्ट हम ऑप्शन टिक करेंगे अगर हमारी क्वेश्चन करने की प्रैक्टिस हो जाती है तो इस तरीके से, ठीक है। तो इसकी प्रैक्टिस और हम करेंगे अब नेक्स्ट लेक्चर में रेट लॉ, और इसे ऑर्डर और रेट कांस्टेंट को आगे कंटिन्यू करेंगे।